सो guys, आज के इस video के अंदर हम बनाने वाले हैं खुद का Android Game और उसको monetize करेंगे ताकि उस Game से हम अर्निंग भी कर पाए। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको Game दिखा देता हूं, उसका इंटरफेस कैसा होगा, उसमें एड्स वगैरह कैसे आएंगी। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने लिए भी इसी तरीके की गेमिंग एप्लीकेशन बना सकते हैं और उसको monetize कर कर पैसा कमा सकते हैं। तो चलिए पहले Game को देख लेते हैं। तो ये रही वो हमारी गेमिंग एप्लीकेशन। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारी जो ऐड है वो रन हो रही है। इस ऐड को बोलते हैं बैनर ऐड। और एक इंटरटेशियल ऐड आता है। अगर आप मेरी Game में थोड़ा टाइम स्पेंड करेंगे तो आपको पूरी फुल स्क्रीन पे एक ऐड शो होगी, तो उसको बोलते हैं इंटरटेशियल ऐड। इंटरटेशियल ऐड जो है वो आपको थोड़े थोड़े टाइम पर दिखाई देती है। अगर आप इसमें टाइम स्पेंड करते हैं इस गेमिंग में तो वो ऐड भी आपको शो हो जाएगी। तो यहाँ पर आप इसका इंटरफेस देख सकते हैं। यहाँ पर आपको लेवल्स वगैरह मिल जाते हैं, कॉइन्स भी मिल जाते हैं। अगर आप लेवल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैंने 50 लेवल्स यहाँ पर ऐड कर रखे हैं ऑलरेडी। वो चीज़ें मैं आपको आगे बताऊंगा किस तरीके से आपको लेवल वगैरह ऐड करना है। तो जैसे आप लेवल्स को क्रॉस करते जाएंगे ये चीज़ें अनलॉक हो जाएगी। तो चलिए इसको बैक करते हैं और यहाँ पर आपको कॉइन का सेक्शन मिलेगा। यहाँ से आप अपने कॉइन्स को देख सकते हैं। और अगर आप कॉइन्स को अर्न करना चाहते हैं तो आपको अपने सोशल मीडिया पर इसको शेयर करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर ऑन Facebook, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप अपने Facebook पर इस चीज़ को शेयर करेंगे आपको इसके बदले में 40 कॉइन्स मिलेंगे। तो चलिए इस तरीके से आप इसको शेयर करके कॉइन्स वगैरह अर्न कर सकते हैं। बैक करते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो Game बनाया है वो क्विज टाइप में है। तो आपके सामने इस तरीके से क्वेश्चन आएगा, उसका आंसर आपको पता होगा तो आपको यहाँ पर नीचे जो वर्ड्स दिखे हुए हैं इसके ऊपर आप टच करके वो वर्ड्स यहाँ पर ऐड हो जाएंगे और जैसे ये करेक्ट होगा आप नए स्टेज पर पहुँच जाएंगे। तो मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से हम इसको प्ले करेंगे। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है, which is the longest river on earth. तो यहाँ पर हम आंसर इसका टाइप करेंगे एन I L E. जैसे यहाँ पर क्वेश्चन रॉन्ग होता है उसके ऊपर आपको टैप करना है, वो आंसर हट भी जाएगा। तो यहाँ पर हमें टाइप करना है एन I L E. तो जैसे ही आपका आंसर राइट होता है आपके सामने कुछ इस तरीके का विंडोज आएगा। उसके बाद यहाँ पर आप फन पे भी क्लिक कर सकते हैं या फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर फन पर क्लिक करेंगे, आप नए स्टेज पर पहुँच जाएंगे। तो इस तरीके से जो है Game वर्क करती है। अगर आप भी इस Game को ट्राई करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है इस गेमिंग एप्लीकेशन का, आप ज़रूर डाउनलोड करके एक बार ट्राई ले लें। उसके बाद आप अपना खुद का गेमिंग ऐप बनाएं। उसके बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। सबसे पहले गेट कॉइन का ऑप्शन मिलता है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, इस तरीके से ये गेट कॉइन वर्क करता है।
एंड देन यहाँ पर आपको साउंड ऑन और ऑफ करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप साउंड को ऑन और ऑफ भी कर सकते हैं। उसके बाद शेयर का ऑप्शन मिलता है, अगर आप अपने गेम को शेयर करना चाहते हैं तो इस तरीके से शेयर कर सकते हैं। उसके बाद अबाउट का ऑप्शन मिलता है, उसके बाद कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलता है। तो अगर आप कॉन्टैक्ट पर क्लिक करेंगे तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपके मेल आईडी में खुल जाता है। तो यहाँ पर मैंने अपनी खुद की मेल आईडी अटैच कर रखी है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप अपने मेल आईडी पर पहुँच जाएंगे, जिससे आप मेरे को मेल कर सकते हैं। यहाँ पर हम चलिए क्लिक करते हैं क्लोज मेन्यू पर, तो आप वापस से गेम पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपने इस गेम को देखा, आशा करता हूँ कि ये गेम आपको पसंद भी आया होगा और आप इस तरीके की गेम बनाना भी चाहते होंगे। अगर आप भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। सो गाइज, अभी आप मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन अपने डिस्प्ले पे देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम एक ब्राउज़र ओपन करेंगे। यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद आपको इस वेबसाइट पे आना है जिसका नाम है QuickApp Ninja। इस वेबसाइट के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप बड़े आसानी से इस पेज पे आ सकते हैं। उसके बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर खुद को रजिस्टर करना होगा। तो उसके लिए हम यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना फुल नेम, आपकी मेल आईडी और यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट करके रजिस्टर पर क्लिक करना है। तो चलिए इस प्रोसेस को हम पूरा कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना नाम डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर हम मेल आईडी डाल देंगे। मैं यहाँ पर एक फेक आईडी क्रिएट कर रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी अपनी आईडी बना रखी है। आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पर एक फेक आईडी क्रिएट कर रहा हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाए कि किस तरीके से हमें अपनी गेमिंग ऐप बनानी है। उसके बाद हम यहाँ पर मेल आईडी डाल देंगे। यहाँ पर एक मैं कुछ भी रैंडम सा मेल आईडी डाल देता हूँ। एंड देन यहाँ पर हमें पासवर्ड सेट करना होगा। तो चलिए यहाँ पर पासवर्ड सेट कर देते हैं। उसके बाद आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। तो चलिए रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे आप रजिस्टर हो जाएंगे इस एप्लीकेशन में। आपको आपकी आईडी और पासवर्ड को याद रखना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको 25 पॉइंट मिले होंगे, इसको आप कट कर दें। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं एक बटन होगा क्रिएट न्यू गेम, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको चार टाइप के गेम देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं guess the picture, tiles, four pick one word और यहाँ पर फाइंड वर्ड। तो हमने जो गेम बनाया था वो ये रहा, तो इसको हम बनाना सीखेंगे। तो इस तरीके की गेम एप्लीकेशन बनाने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा यूज़ दिस टेम्पलेट्स। इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे आप एडिटिंग में पहुंच जाएंगे। यहाँ पर कुछ टाइम लगेगा, यहाँ पर कुछ लोडिंग हो रही है, इसको होने दे पूरा। तो जैसे लोडिंग पूरी हो जाती है आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। आपको क्लिक करना है गॉट इट पर।
उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ से आपको चूज़ करना है कि आपका Game किस लैंग्वेज में होगा। यहाँ पर हम इंग्लिश को चूज़ कर लेंगे और ओके पर क्लिक कर देंगे। एंड देन आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो सबसे पहले हमें क्लिक करना है डिज़ाइन वाले ऑप्शन पर, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। अगर आपको यहाँ पर अपना थीम चेंज करना है तो यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिलेंगे, आप यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करके अपने थीम को चेंज कर सकते हैं। तो जैसे ही आप थीम को चूज़ कर लेते हैं अपने हिसाब से, आपको जो भी अच्छा लगता है इसमें से थीम, हमें ये वाली चूज़ कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा Game प्ले का। तो ये सारी चीज़ें आप बाय डिफ़ॉल्ट ही रहने दें। आपको क्लिक करना है यहाँ पर फ्लैश स्क्रीन पर। तो जैसे ही आप फ्लैश स्क्रीन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं कि जब भी आपका Game कोई भी ओपन करेगा उसके सामने सबसे पहले स्क्रीन किस तरीके की आएगी। यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं सॉलिड कलर, यहाँ से इस तरीके का, और यहाँ पर एक और ऑप्शन है इस तरीके से। तो हमने जो चूज़ किया था वो ये चूज़ किया था। उसके बाद हमने अपने नाम का यहाँ पर पीएनजी अपलोड किया था। जैसे ही हमारा कोई भी Game ओपन करेगा स्प्लैश स्क्रीन में हमारा नाम उसको शो होगा। उसके लिए आपको यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करना है एंड देन यहाँ से आपको चूज़ कर लेना है वो पीएनजी कहाँ पर आपने अपलोड करके रखी हुई है। तो यहाँ से हमने ये रही वो पीएनजी, इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे और ओपन कर देंगे। यहाँ पर हमारी पीएनजी जो है अपलोड हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो पीएनजी है वो अपलोड हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने नाम का पीएनजी बना लें और उसको यहाँ पर अपलोड कर दें। इसकी साइज़ होनी चाहिए 512 पिक्सल इंटू 512 पिक्सल्स। इस साइज़ के हिसाब से आपको पीएनजी बना लेना है और यहाँ पर अपलोड कर देना है। तो जैसे ही कोई भी आपका Game लॉन्च करेगा उसके सामने कुछ इस तरीके से ये शो होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं करना है, आपको यहाँ पर कंटेंट पर क्लिक कर देना है, इस वाले सेक्शन में आ जाना है। तो जैसे ही आप कंटेंट पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ से आपको अपना लेवल क्रिएट करना है। तो लेवल क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा अपलोड का। यहाँ से आप देख सकते हैं साइज आप देख सकते हैं 600 इंटू सिक्स हंड्रेड पिक्सल के हिसाब से आपको अपना क्वेश्चंस रेडी करना है। मतलब फ्रेम बनाकर आपको अपना क्वेश्चंस उसके अंदर टाइप करके रेडी कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी कर रखा है। तो हम क्या करेंगे, अपलोड पर क्लिक करके अपने क्वेश्चंस को यहाँ पर इंपोर्ट कर देंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं मैंने ढेर सारे क्वेश्चंस बना रखे हैं। तो यहाँ से हम एक क्वेश्चंस को चूज़ कर लेते हैं, एक कोई भी क्वेश्चंस यहाँ से ले लेते हैं रैंडम सा। उसके बाद आपको ओपन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही हमने यहाँ पर ओपन पर क्लिक किया हमारा अपलोडिंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्वेश्चंस के रिलेटेड कुछ डिस्क्राइब करना है, वो चीज़ें आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ गेस, एंड देन आपको कहीं भी आप क्लिक करेंगे ये चीज़ें सेव हो जाएगी। उसके बाद जो करेक्ट आंसर है यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो आप टाइप कर दें।
तो यहाँ पर हमने आंसर टाइप कर दिया है। उसके बाद हम कहीं भी बाहर टैप करेंगे, ये चीज़ें सेव हो जाएगी। तो जैसे ही आप फर्स्ट लेवल क्रिएट करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको कम से कम 50 लेवल क्रिएट करने हैं तो ही आप अपने इस गेम को क्रिएट कर पाएंगे। उसके लिए आपको यहाँ पर गॉट इट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सेकेंड लेवल क्रिएट करना है। उसके लिए आपको सेम प्रोसेस है, यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम कोई भी क्वेश्चन एक चूज़ कर लेते हैं। हमने यहाँ पर ऑलरेडी क्वेश्चंस बना रखे हैं। अपलोड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमारी अपलोडिंग पूरी हो जाएगी। उसके बाद आपके क्वेश्चंस के हिसाब से आप यहाँ पर कुछ डिस्क्राइब करना चाहते हैं वो चीज़ यहाँ पर लिख दें। यहाँ पर मैं दोबारा से लिख देता हूँ गैस। उसके बाद यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन का आंसर टाइप कर देना है। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर मैं टाइप कर देता हूँ। तो जैसे ही आप लेवल क्रिएट करते जाएंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता रहेगा। जैसे कि हमने फर्स्ट लेवल क्रिएट किया तो हमें सेकंड का ऑप्शन आएगा, सेकंड जैसे क्रिएट किया थर्ड का ऑप्शन आया, थर्ड जैसे क्रिएट करेंगे फोर्थ का ऑप्शन आएगा। इसी तरीके से आपको कम से कम 50 लेवल्स क्रिएट करने हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, साउंड पर क्लिक करना है, इस वाले सेक्शन में आना है एंड यहाँ से जो चीज़ें हैं आपको बाय डिफ़ॉल्ट रखना है, यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं करना है। अगर आप कोई भी साउंड को चेंज करना चाहते हैं तो आप अपना खुद का साउंड यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे अपलोड पर, इसके साउंड को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो इस चीज़ को अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर दें, अदरवाइज़ आपको बाय डिफ़ॉल्ट इसको छोड़ देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है आइकन पर। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ से आपको अपने गेमिंग का आइकन चूज़ करना है। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है इस वाले ऑप्शन पर एंड यहाँ से आपने जो गेमिंग का आइकन क्रिएट किया होगा उसको अपलोड कर देना है। यहाँ पर हम अपलोड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमने ऑलरेडी अपना आइकन बना रखा है, इसको चूज़ कर लेंगे और ओपन कर देंगे। इसकी साइज़ होनी चाहिए 512 पिक्सल्स इंटू 512 पिक्सल्स। तो यहाँ पर हमारी गेम की आइकन क्रिएट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस नहीं करना है। तो आप अपने हिसाब से अपना आइकन चूज़ कर सकते हैं या फिर आप इसमें से कोई भी एक आइकन चूज़ करके अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आप गेम बना रहे हैं तो आप अपना खुद का आइकन बनाएं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सेटिंग्स पर जाना है एंड देन यहाँ से आपका मेन काम स्टार्ट होता है। सबसे पहले आप जो अपने गेम का नाम देना चाहते हैं वो यहाँ पर टाइप कर दें। मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ GuessTheQuiz। तो हमने यहाँ पर अपने गेम का नाम डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना खुद का मेल आईडी डालना है, जो भी आप मेल आईडी डालना चाहते हैं, ताकि आपके जो यूज़र हैं आपको कांटेक्ट कर सकें अगर गेम के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पर आपको अपना रियल मेल आईडी डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, अगर आप अपने गेम में 14 लेटर दिखाना चाहते हैं तो आप 14 लेटर्स को चूज़ कर लें। और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन और मिल जाएंगे, जैसे कि 16 लेटर दिखाना चाहते हैं गेम में तो यहाँ पर 16 चूज़ कर लें। अगर आप 18 लेटर दिखाना चाहते हैं तो आप 18 लेटर चूज़ कर लें, बट आप 14 ही रहने दें, 14 ही बहुत सही होगा।
उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा रीडायरेक्ट टू यूआरएल। यहाँ पर अगर आपका कोई यूआरएल है, जैसे कि आपका यूट्यूब चैनल है, Facebook है, या फिर कोई भी आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर आपको उसका लिंक पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर मैं अपने यूट्यूब का लिंक पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, इस वाले सेक्शन में यहाँ पर आप देख सकते हैं GDPR compliance। यहाँ पर आपको अपने एडमोब का पब्लिश आईडी पेस्ट करना होगा। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको नया टैब ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है एडमोब और यहाँ पर आप आपको अपने आईडी से लॉगिन कर लेना है। अगर आपने इससे पहले एडमोब पर आईडी नहीं बनाई है तो आपको अपना आईडी क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको लॉगिन करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पर हमने अपने गूगल एडमोब में लॉगिन कर लिया है। तो आईडी निकालने के लिए आपको क्या करना है, आपको सेटिंग में जाना है यहाँ पर। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट इंफॉर्मेशन का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप देखेंगे आपको मिलेगा पब्लिशर आईडी। इस आईडी को आपको कॉपी कर लेना है। मैंने इस चीज़ को हाइड कर रखा है क्योंकि मैं आपको नहीं दिखा सकता। इस चीज़ को आपको कॉपी कर लेना है और यहाँ पर वापस से आना है और इस चीज़ को आपको पेस्ट कर देना है इस जगह पे। तो यहाँ पर आपको अपने एडमोब की पब्लिशर आईडी पेस्ट करनी होगी। तो यहाँ पर हमने सारा कुछ कर लिया है। उसके बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पर हिंट मैनेजमेंट्स में। तो यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं कि यूज़र को क्या-क्या करने पर कितने पॉइंट्स मिलेंगे। उसके बाद आपको कोई भी चेंजेस नहीं करना है। हमने यहाँ पर जनरल को सेट कर लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पर हिंट्स पर जाकर इस हिंट वाले मैनेजमेंट को भी सेट कर लिया है। उसके बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पर मोनेटाइज वाला सेक्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ से हम अपने ऐप को मोनेटाइज करेंगे। हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं एडमोब का। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे एडमोब बाय गूगल पे। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले हमें अपना एडमोब का ऐप आईडी डालना होगा यहाँ पर। तो ऐप आईडी कैसे निकालेंगे मैं आपको बताता हूँ। तो चलते हैं हम अपने एडमोब अकाउंट पर। तो ऐप आईडी क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा ऐप पर, एंड then यहाँ पर आपको ऐड ऐप का ऑप्शन होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको चूज़ करना है एंड्रॉयड। अगर आपने अपने ऐप को प्ले स्टोर पर पब्लिश किया हुआ है तो आपको येस को चूज़ करना है, अगर आपने नहीं किया हुआ है तो आप नो को चूज़ कर सकते हैं। इसको हम बाद में चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने ऐप का नाम डालना है। तो चलिए यहाँ पर मैं ऐप का नाम डाल देता हूँ। तो हमने यहाँ पर Game के नाम डाल दिया है। उसके बाद आपको क्लिक करना है ऐड ऐप।
तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है क्रिएट एड यूनिट। उसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है बैनर। उसके बाद यहाँ पर आपको नाम डालना है, यहाँ पर आप बैनर ही लिख दें। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है क्रिएट एड यूनिट। तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। ये जो है ये आपकी ऐप की आईडी है, इस चीज़ को आपको कॉपी करना है एंड then आपको यहाँ पर आकर यहाँ पर इसको पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको इस चीज़ को कॉपी करना है, ये आपका बैनर ऐड का आईडी है, इस चीज़ को आपको कॉपी करें और यहाँ पर आप देख सकते हैं बैनर ऐड यूनिट, इसकी जगह पे आपको पेस्ट कर देना है। उसके बाद दोबारा से हम जाएंगे एडमॉब अकाउंट में। उसके बाद हमें यहाँ पर क्लिक करना है क्रिएट अनदर एड यूनिट। उसके बाद हम यहाँ पर चूज़ करेंगे इंटरटेशियल, ये वाला ऐड, यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे एंड then यहाँ पर आपको टाइप कर देना है इंटरटेशियल। उसके बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पर क्रिएट एड यूनिट। आपकी ऐप की यूनिट क्रिएट हो चुकी है। तो अभी आपको सिर्फ इस वाले को कॉपी करना है और यहाँ पर लाकर पेस्ट कर देना है इंटरटेशियल एड यूनिट में। अगर आप रिवॉर्डेबल ऐड लगाना चाहते हैं तो आप ये भी लगा सकते हैं, बट मैं यहाँ पर रिवॉर्डेबल ऐड नहीं लगाना चाहता। सेम प्रोसेस है, आपको एडमॉब अकाउंट में आना है, क्रिएट अनदर एड यूनिट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिवॉर्डेड का ऑप्शन है, या जैसे आप सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको नाम डालना है और क्रिएट कर देना है सिमिलर पहले जैसा ही, तो आपका जो है रिवॉर्डेबल एड यूनिट क्रिएट हो जाएगी। तो चलिए हम यहाँ पर बैक कर देंगे और इस चीज़ को कट कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो हमने यूनिट बनाई थी दोनों यहाँ पर शो हो रही है, जैसे कि बैनर और इंटरटेशियल। तो चलिए हम चलते हैं वापस से यहाँ पर। तो हमने यहाँ पर जो है अपने एडमॉब की आईडी डाल दी है, उसके बाद हमने बैनर ऐड डाल दिया है और उसके बाद इंटरटेशियल ऐड डाल दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर कनेक्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप कनेक्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पॉपअप आएगा और यहाँ पर आपको अपने एडमॉब अकाउंट से लॉगिन करना होगा। जैसे ही आप लॉगिन कर लेते हैं यहाँ पर आपको कनेक्टेड का मैसेज आ जाएगा। इसका मतलब है कि आपका एडमॉब अकाउंट यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने ऑलरेडी अपने नए टैब में अपने ओरिजिनल आईडी को लॉगिन कर रखा है। तो हम चलते हैं मोनेटाइज वाले टैब में और हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सब कुछ सेट किया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कनेक्टेड दिखाई दे रहा है। तो जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करके अपने अकाउंट को लिंक कर देते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से शो होगा कनेक्टेड का। उसके बाद आपको क्या करना है, इस चीज़ पर क्लिक करके आपको इसको ऑन कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑन दिखाई दे रहा है।
तो यहाँ पर हमारा सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। हमने डिज़ाइन बना ली, कंटेंट डाल दिए, साउंड वगैरह देख लिए, आइकॉन सेट कर लिया है, सेटिंग्स भी कर लिया है और अपने ऐप को मोनेटाइज भी कर लिया है। यहाँ पर मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ, जब तक आप अपने 50 लेवल्स को कंप्लीट नहीं करेंगे तब तक आप अपने Game को क्रिएट नहीं कर पाएंगे। मैं आपको अपने ओरिजिनल आईडी में दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पर 50 लेवल्स क्रिएट किए हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे हमने 50 लेवल्स कंप्लीट किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि कोई क्वेश्चन को ऊपर नीचे करना चाहते हैं तो वो चीज़ें भी आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको क्लिक करके आप कहीं भी इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। आपको किसी क्वेश्चन को ऊपर नीचे करना है तो आप इस तरीके से उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। तो ये चीज़ें भी आपको पता चल चुकी हैं। तो जैसे ही आपका 50 लेवल्स कंप्लीट हो जाता है तो आपका ये जो बटन है ये रेडी हो जाता है। तो जैसे ही आप जनरेट Game पर क्लिक करेंगे आपकी Game जनरेट हो जाएगी। जनरेट होने के बाद कैसे आपको डाउनलोड करना है मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए हम चलते हैं यहाँ पर इसके होम पेज पे। हम यहाँ पर नो कर देंगे। तो जैसे ही आपका Game क्रिएट हो जाता है आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन लेवल्स बने होंगे, यहाँ पर Create Game का, जनरेट Game का और यहाँ पर पब्लिश का। तो हमारा तीनों लेवल कंप्लीट हो चुका है। तो आपके केस में भी कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। उसके बाद आप नीचे देखेंगे यहाँ पर आपका Game, उसका वर्जन और यहाँ पर कितने यूज़र, सेशंस वगैरह दिखाई देंगे। आपकी जो भी AdMob की अर्निंग होगी वो यहाँ पर शो भी होगी। अगर आपको अपने Game को डाउनलोड करना है तो यहाँ पर आपको बटन है, इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे आपका Game डाउनलोड हो जाएगा। वैसे तो आपको क्विक निंजा ऐप की तरफ से मेल भी आ जाता है जैसे आपका Game जनरेट होता है, और वहाँ पे भी आपको लिंक मिल जाएगा आपके Game को डाउनलोड करने के लिए। बट अगर आपका Game आप यहीं से जनरेट करके डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे डाउनलोड वाले सेक्शन पर, आपका Game डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप फ्यूचर में कुछ एडिट करना चाहते हैं, अपने Game का लोगो वगैरह कुछ भी क्वेश्चंस वगैरह चेंज करना चाहते हैं, टास्क वगैरह चेंज करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एडिट Game का। तो यहाँ पर आप क्लिक करके अपने Game को एडिट कर पाएंगे। और यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस और भी मिलते हैं, तो यहाँ पर आप चेकआउट भी कर सकते हैं इस ऑप्शंस को। तो इस तरीके से जो है आप अपने Game को क्रिएट कर पाएंगे और मोनेटाइज भी कर पाएंगे।